हेलो फ्रेंज, आज मैं बनानी जा रहे हूँ आलू की भरी रोटी की रेसिपी, इसे आप जट पर नाश्तिव बना कर खा सकते हैं, ये खाने में बहुती स्वाधिश्ट होता है, तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं आलू की भरी रोटी बनानी के लिए यहाँ पर मैंने 200 ग्राम आटा लिया है और डेल कप पानी उसकिया है, आटे को अच्छे से गून लेंगे, मुझे आटा गून में लगबर पीन मिनट लगे हैं, अब एक बूल में हम चार आलू लेंगे, इसे अच्छे से मैश कर लेंगे दो हरी मिर्च काट लेंगे, दो हरी मिर्च को मोटा मोटा काट लेंगे और आलू में मिला लेंगे, मैं आपे थोड़ा सा हरा धनिया उसकर रहे हूँ, इसे भी मोटा मोटा चॉप कर लेंगे, पर इस आलू की मिक्शर में आट करेंगे, आदा चमश नमक और इसे अच्छे सा फ्लैट कर लेंगे अब इसमें में दो चमच आलू का मिक्चर भर रही हूं इसे दबाकर अच्छे से सील कर देंगे इसे दुबारा से हथेलियों में रोल करके हम अच्छे से सुखाट लगाकर फ्लैट कर लेंगे अब इसे एक रोटी की शेप देंगे तब अच्छे से गर करें साथ में बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस करें ताकि आप मेरी वीडियो तेख सके सबसे पहलें तुछ लिए में पहीं अगली वीडियो में तब ते के लिए बाइबाइब